नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और लीजिए आपके सामने फिर से उपस्थित हूँ एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर, जिसमें आज हम बात करेंगे रेक्स बिगोनिया प्लांट के बारे में। जी हाँ, ये बिगोनिया फैमिली का प्लांट है। इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और ये इसकी केयर किस तरीके से करनी है वो सारी जानकारी दूँगी, तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट के साथ ये वीडियो शुरू करूँगी, जानकारी शुरू करूँगी कि मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। तो गाइज़, जैसा कि आप देख ही रहे हैं, ये है रेक्स बिगोनिया प्लांट जो कि काफ़ी बड़ा हो गया है और ये मैंने लगाया हुआ है अपनी हैंगिंग बास्केट में है। और हैंगिंग बास्केट मैंने फ़िलहाल नीचे इसलिए रखी क्योंकि मुझे इसका वीडियो रिकॉर्ड करना था और वैसे मैं अभी हैंग भी नहीं कर सकती, मेरे पास हैंग करने के लिए कुछ अवेलेबिलिटी नहीं है, यानी कि कुछ भी अवेलेबल नहीं है, तो मैंने ऐसे ही इसको नीचे ही रखा हुआ है। और बहुत ही खूबसूरत इसकी लीव्स होती है, वेरीगेटेड लीव्स हैं इसकी। देखिए कितनी प्यारे कलर्स हैं इसके ऊपर, काफ़ी कलर्स में आता है ये, ग्रीन कलर में भी आता है जिसमें ब्राउन कलर के डॉटेड हो, दो डॉट होते हैं, जैसे कि इसमें छोटे छोटे डॉट्स हैं ब्राउन और ग्रे कलर के, और काफ़ी ब्राउन और ग्रे कलर का इसकी लीव्स पर जो टेक्सचर आ रहा है ना वो काफ़ी खूबसूरत है। और ये देखिए बर्ड ने इस पर नेस्ट बनाया हुआ है, क्योंकि इसे मैंने हैंग कर दिया था और मेरे यहाँ पोर्च थोड़ा ओपन है तो बर्ड्स आती जाती रहती हैं और फिर बर्ड्स पानी भी नहीं डालने देती जब उनके एग्स इसमें आ जाते हैं ना, तो पानी नहीं डालने देती है और थोड़ी प्रॉब्लम आती है, इसलिए मैंने उसको उठा करके नीचे रख दिया। जब बर्ड्स बर्ड्स के जो बच्चे थे वो एग्स से बाहर आ गए, उसके बाद गाइस मैंने पहले नहीं उठाया। तो गाइस ये काफ़ी खूबसूरत प्लांट है और अगर आप इसे लाना चाहते हैं तो लाकर आपको इसे इंडोर ही प्लेस करना होगा, इसे आप आउटडोर फुल सनलाइट में नहीं रख सकते, ये इंडोर प्लांट है। आप इसे चाहें तो विंडो पर अपने लिविंग रूम में भी रख सकते हैं। काफ़ी ब्यूटीफुल डेकोरेशन के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, जैसा कि टेक्सचर आप देख रहे हैं। ये पिंक कलर में भी अवेलेबल है, रेड कलर में भी अवेलेबल होता है। और देखिए लीव्स के पीछे ब्राउन कलर है और ऊपर की तरफ ग्रे, और ग्रे भी नहीं, ये सिल्वर कलर जैसा इसके ऊपर टेक्सचर आया हुआ है। काफ़ी कुदरत ने कितना बढ़िया इसे बनाया है और बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट है। और हैंगिंग में भी लगा सकते हैं आप इसे, पॉट में भी लगा सकते हैं। आठ इंच का पॉट इसके लिए सफिशिएंट है और हैंगिंग बास्केट कोई सी भी आप इसके लिए चूज कर सकते हैं। अगर आपको इसकी कटिंग्स ग्रो करनी है, मैं बहुत जल्दी इसकी कटिंग के ऊपर भी वीडियो लेकर के आने वाली हूँ, तो इसकी कटिंग आप अभी ग्रो कर सकते हैं और गर्मियों में भी ये आसानी से ग्रो हो जाता है क्योंकि ये सक्यूलेंट फैमिली का है ना। एक सक्यूलेंट वेराइटी का प्लांट है तो ये इजीली किसी भी मंथ में ग्रो हो जाता है, सिर्फ़ विंटर को छोड़ के। और आप चाहें तो बारिश का मौसम भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि सक्यूलेंट्स बारिश के मौसम में थोड़े सेंसिटिव होते हैं तो आप उन्हें अगर बारिश में अगर ग्रो हो जाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप ये सीज़न काफ़ी बेस्ट है ग्रो करने के लिए। आप बिल्कुल बेफिक्र होकर बिगोनिया को ग्रो कीजिए। बिगोनिया की अलग अलग वेराइटीज़ आती है, फ्लावरिंग प्लांट भी आता है और ये एक डेकोरेटिव प्लांट है जो अलग ही तरीके का टेक्सचर लिए हुए है और काफ़ी खूबसूरत इसकी लीव्स हैं। और मैं आपके, आपको इसकी मिट्टी बता देती हूँ। आप इसे 50 percent garden soil, 30 percent compost और 20 परसेंट इसमें कोकोपीट मिला करके आप लगाएँगे तो ये काफ़ी इजीली ग्रो होता रहेगा और अच्छी आइडियल मिट्टी रहेगी इसके लिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और इसमें फर्टिलाइज़र आपको साल में एक बार ही देना है क्योंकि ये इंडोर प्लांट है, इसमें आपको बार बार फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर अच्छी मिट्टी बना के इसको अभी इस मंथ में लगा दिया तो आपको अगले एक साल तक कोई भी फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। और विंटर सीजन इस प्लांट का डॉर्मेंसी पीरियड होता है, ये धीरे धीरे अपनी लीव्स ग्रो करता है, बट जैसे ही फरवरी मार्च आने लगता है ना तो ये फिर से रीग्रो हो जाता है। फर्टिलाइजर के बता दिया मैंने, इसके ऊपर ज़्यादा कुछ इंसेक्ट लगता नहीं है। आप इस पौधे को नहलाते रहिए, शावरिंग करते रहिए पंद्रह दिन में एक बार, तो जब आपको पानी डालना हो ना तभी शावरिंग कर दीजिए, तो ये आसानी से बढ़िया से ग्रो होता रहेगा। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।